साथियों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम दोस्तों आपको बताने वाले हैं महाराणा प्रताप की राजतिलक स्थली, जो कि उदयपुर ज़िले के गोगुंदा तहसील में स्थित है। यहीं पर महाराणा प्रताप का प्रथम बार राज्याभिषेक हुआ था, जिसको आप इन चित्रों के द्वारा एक बार देख सकते हैं। इस इनकी इस स्थली की दीवारों पर सारी जो मुख्य घटनाएँ हैं और सांस्कृतिक जो रहन सहन का तरीका था, वो सब चीज़ें यहाँ पर एक दिखाई गई है। हम इसमें प्रवेश करेंगे अभी और यहाँ की एक एक चीज़ आपको बहुत ही डिटेल में बताएंगे, तो आप इस पूरे वीडियो को ज़रूर देखिएगा और इस जगह को एक बार ज़रूर विजिट करिएगा। चलिए साथियों, हम जो है ये दीवार को देखते देखते ही अब इसकी जो मुख्य प्रवेश द्वार है उसकी तरफ जा रहे हैं। आप जब आएंगे तो इनको देखेंगे तो आपको भी बहुत ही अच्छा लगेगा। बहुत ही अच्छा कला, अच्छी कलाकारी द्वारा ये सब कुछ दिखाया गया है। यहाँ पर महाराणा प्रताप के बारे में, मेवाड़ के इतिहास के बारे में पूरा सब कुछ जो है इन दीवारों पर पेंट करके दिखाया गया है। अब ये देखिए, यही वो मंदिर है जिस मंदिर के पास महाराणा प्रताप का राजतिलक हुआ था। देख सकते हैं जैसे कि आप महाराणा प्रताप राजतिलक स्थल, यही वह स्थान है। देखिए ये जो स्थान दिख रहा है आपको, ये एक छतरी बनी हुई है यहाँ पर, इनके नीचे महाराणा प्रताप की मूर्ति लगी हुई है। इसी स्थान पर जो है महाराणा प्रताप का राजतिलक हुआ था। ये बात जो है वो है अट्ठाईस फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर की। उसी दिन महाराणा उदय सिंह जी की मृत्यु हुई थी, जिनकी छतरी भी गोगुंदा में ही बनी हुई है। आप देख सकते हैं ये उसी समय की जो मूर्तियाँ वगैरह लगी हुई है यहाँ पर। ये जो बावड़ी है उसी के किनारे बनी हुई है, राजतिलक जो स्थान था उसी के जस्ट किनारे बनी हुई है। यहीं पर शिव जी का ये प्राचीन मंदिर है। इसी मंदिर की वजह से यहाँ पर आए थे और यहाँ पर राजतिलक किया था। ये जो बावड़ी बनी हुई है बहुत पुरानी है ये भी। और इधर पीछे ही देखेंगे आप अगर तो यहाँ पर सारा कुछ दिखाया गया है। ये मंदिर देख लीजिए आप पूरा एक बार। ये मंदिर अब विकसित हुआ है वहाँ पर, उसी स्थान पर जहाँ पर इनका राजतिलक हुआ था। देख सकते हैं आप यहाँ पर पूरा। और यहाँ पर जो है पुराने मूर्तियाँ भी, जो शिवलिंग वगैरह थे वो भी लगे हुए हैं यहाँ पर आप देखेंगे तो। और इस मंदिर से ये रास्ता जो है वो अंदर की तरफ जाता है। पीछे पूरा गार्डन विकसित किया हुआ है। ये देख लीजिए एक बार आप इन छतरियों को देख लीजिएगा अच्छे से। यहाँ पर छतरियाँ नहीं कह सकते अपन इनको, ये स्थान है यहाँ पर राज तिलक हुआ था। और ये बावड़ी बनी हुई है यहाँ पर, काफ़ी पुरानी है ये भी।
देख लीजिएगा आप इसको अच्छे से। ये जो स्थान है यहाँ पर आप एक बार ज़रूर विजिट कीजिएगा अगर आप उदयपुर में आते हैं तो, बहुत ही अच्छा। ये देखिए पूरा जो इसको डेवलप किया हुआ है, पीछे गार्डन बनाया हुआ है पूरा। ये देखिए राजतिलक स्थली का ही है ये पूरा। ये देखिएगा आप, ये सब कुछ जो है राजतिलक स्थली का ही है। और यहाँ पर सभी जो उस महाराणा प्रताप के जो साथी हुआ करते थे, सेनापति वगैरह, उनकी भी यहाँ पर जो है स्टैचू बने हुए हैं। ये देखिए महाराणा प्रताप का जो है मूर्ति लगी हुई है यहाँ पर। ये देखिएगा महाराणा प्रताप की मूर्ति लगी हुई है यहाँ पर राजतिलक स्थली में। और इनके नज़दीक पास में ही राणा पूंजा की मूर्ति लगी हुई है, जिन्होंने महाराणा प्रताप का बहुत ही साथ दिया था और हल्दीघाटी के युद्ध में काफ़ी वीरता दिखाई थी इन्होंने भी महाराणा प्रताप के साथ। और ये देखिएगा इनके आसपास में पूरी जो इस क्षेत्र की पूरी बाउंड्री है, उस पूरी बाउंड्री को वैसे ही जो हमने स्टार्टिंग में देखा था पेंट किया हुआ है, सारे जो चित्र वगैरह बनाए हुए हैं, जो घटनाएं थी ऐतिहासिक घटनाएं, उन सबको चित्रों के द्वारा दर्शाया गया है। यहाँ पर जो है ये आप बाहर भी देख सकते हैं, ये पूरा जो है चित्रकारी करके दर्शाया गया है पूरी उन चीज़ों को जो उस समय घटित हुई थी। और महाराणा प्रताप के बारे में जो भी कुछ जो अपन पढ़ते हैं उन चीज़ों को यहाँ पर चित्रों के द्वारा।